नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम साथियों। दोस्तों, उत्तर प्रदेश पुलिस की OFFICIAL WEBSITE पर एक बार फिर से एक बड़ी सूचना उत्तर प्रदेश की जो भर्तियां होती हैं पुलिस विभाग के, उससे रिलेटेड आई हुई है। दरअसल में दोस्तों सूचना है आपकी उप निरीक्षक यानी एसआई लेवल की पोस्ट है। उप निरीक्षक सशस्त्र पुलिस प्लाटून कमांडर के पदों पर पदोन्नति हेतु, ठीक है ना, पदोन्नति हेतु शारीरिक दक्षता परीक्षा के आयोजन के संबंध में सूचना जारी कर दी गई है। पदोन्नति, पदोन्नति का मतलब समझ रहे हैं कि भाई जैसे आप लोग कांस्टेबल के पद पर हैं, आप लोगों की पद की उन्नति कर दी जाए और आप लोगों को हेड कांस्टेबल बना दिया जाए, यानी प्रमोशन आप लोग एक टाइप से कह सकते हैं। ठीक है भैया, तो इसमें जो शारीरिक दक्षता परीक्षा है उसके संबंध में क्या सूचना जारी की गई है, ये मैंने आ, अभी डाउनलोड किया है। लगातार जो उत्तर प्रदेश पुलिस की OFFICIAL WEBSITE है वो चर्चा का विषय बनी हुई है। लगातार जो इन्फॉर्मेशंस हैं वो आती रहती है यहाँ पर, लेकिन जो वैकेंसी है ना, जैसे कि कांस्टेबल की वैकेंसी होगी वो नहीं आके दे रही है, ठीक है ना, क्योंकि जिसका आप लोग साल 2021 से की हुई घोषणा है और अब तक इंतज़ार कर रहे हैं, लेकिन वैकेंसी नहीं आई है। तो अभी भी जो छोटी मोटी जो वैकेंसियाँ हैं उनसे जो नोटिफिकेशन है उसका काम ठीक ठाक चल रहा है। तो देखिए यहाँ पर जो सूचना आई हुई है वो ये आई हुई है, उप निरीक्षक सशस्त्र पुलिस प्लाटून कमांडर के पदों पर अनुपयुक्त को अस्वीकार करते हुए, जो अनुपयुक्त थे उनको अस्वीकार कर दिया है और ज्येष्ठता के आधार पर चयन वर्ष 2022 की रिक्तियों के सापेक्ष पुलिस महानिदेशक उत्तर प्रदेश द्वारा उपलब्ध कराए गए 535 पदों के अधियाचन एवं पुलिस महानिरीक्षक पीएसी और पीएसी मुख्यालय उत्तर प्रदेश द्वारा उपलब्ध कराई गई वरिष्ठता या फिर पात्रता सूची के आधार पर उत्तर प्रदेश प्रादेशिक आर्म्ड कांस्टेबलरी अधीनस्थ अधिकारी सेवा नियमावली 2015 के प्रावधानों के अनुसार चयन की कार्रवाई की जा रही है। उत्तर प्रदेश के प्रादेशिक आर्म्ड कांस्टेबलरी अधीनस्थ सेवा अधिकारी नियमावली के अनुसार उप निरीक्षक सशस्त्र पुलिस और प्लाटून कमांडर के स्वीकृत करीब जो पद हैं उनके कुल संख्या के 50% पद अनुपयुक्त को अस्वीकार करते हुए अहरकारी प्रकृति की शारीरिक दक्षता परीक्षा परीक्षण सहित ज्येष्ठता के आधार पर पदोन्नति के माध्यम से भर्ती द्वारा मौलिक रूप से नियुक्त प्रादेशिक आर्म्ड कांस्टेबलरी के विभिन्न बटालियनों, जिला पुलिस और पुलिस विभाग की अन्य शाखाओं के ऐसे मुख्य आरक्षी सशस्त्र पुलिस एवं मुख्य आरक्षी प्रादेशिक आर्म्ड कांस्टेबलरी से भरे जाएंगे जिन्होंने भर्ती के विषय के सॉरी भर्ती के वर्ष के प्रथम दिवस को इस रूप में परिवीक्षा अवधि सहित तीन वर्ष की सेवा पूर्ण कर ली हो। तो ये स्पष्ट रूप पर बताया गया है, ठीक है ना। सब इंस्पेक्टर सशस्त्र पुलिस प्लाटून कमांडर के पद पर पदोन्नति के लिए प्लाटून कमांडर और उपनिरीक्षक सशस्त्र पुलिस के निसंवर्गीय पदों पर पदोन्नति ऐसे मुख्य आरक्षी प्रदेश प्रादेशिक आर्म कांस्टेबलरी और मुख्य आरक्षी सशस्त्र पुलिस भी पात्र होंगे जो अपेक्षाओं को पूरा करते हैं। इसका मतलब ज्येष्ठता के आधार पर किया जा रहा है और जो मतलब तीन साल की जो सेवा का जो मामला है वो इन्होंने लिया है इसके आधार पर। तो पदोन्नति का जो मामला है इसकी शारीरिक दक्षता परीक्षा के संबंध में सूचनाएँ। शारीरिक दक्षता परीक्षा केवल अहंकारी प्रकृति की होगी। शारीरिक दक्षता परीक्षा में सफल होने के लिए पुरुष अभ्यर्थियों को तीन दशमलव दो किलोमीटर की दौड़ पैंतीस मिनट में पूरी करनी होगी। आराम से टहल के भी पूरा कर लोगे इसे, ठीक है ना। 535 रिक्त पदों का ये मामला है और जिसका आयोजन नवंबर माह के द्वितीय सप्ताह में, सेकंड वीक में, सेकंड वीक ऑफ नवंबर, उसके दूसरे सप्ताह में होना प्रस्तावित है। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भैया नाम भी जो है 535 के सापेक्ष उपलब्ध करा दिया गया है कि किन किन कैंडिडेट की होनी है। तो आप लोग अपना जो नाम है वो भी इसमें लिस्ट में देख सकते हैं। 27 पेज की टोटल लिस्ट बनी हुई है, ठीक है ना। 27 पेज पर कैंडिडेटों को सेलेक्ट किया गया है। तो जो भी इसमें कैंडिडेट पदोन्नति के मामले में आते हैं, लगभग 803 कैंडिडेट को लिया गया है, ठीक है। इन्हीं में से 535 की जो प्रक्रिया है उसे पूरा किया जाएगा। तो ये सूचना आई हुई है। अब जो भी लोग इस भर्ती में शामिल हैं वो देख लें भैया। और 803 कैंडिडेट को 535 पोस्ट भरने के लिए सेलेक्ट कर लिया गया है। और जो यहाँ पर तीन दशमलव दो किलोमीटर की दौड़ 35 मिनट में पूरा करेगा वो आगे के लिए जो पदोन्नति का मामला होगा उसमें शामिल किया जाएगा। फिलहाल यही सूचना थी। जय हिंद।